उगते सूरज का प्रदेश अरुनाचल यहां के JNV पापन पारे से तापी अकू सभागार में उपस्तित है आप से कुछ प्रशन पूछना चाहती हैं मानिय प्रदान मंत्री जी अकू अपना प्रशन पूछिए अपने पार्लेमेंट में अधिकारों और कर्तवियों पर बाशन दिया था वो मुझे बहुत पसंद आया आपकी अनुसार देश के नावरीकों को कर्तवियों के प्रती हम केसे सजक बना सकते हैं धन्यवाद धन्यवाद अकू for a question similar to this one we have with us Shailesh Kumar from KV Gilnagar, Chennai. He is a class 11 student from Tamil Nadu, a state famed for its heritage temples. The next question is from him. Could we have the question please? Namaskar sir, my name is P Shailesh Kumar. I am a student of class 11 studying in Kendra Vidyalya, Gilnagar, Chennai. Sir, being a student, what are my rights and what duties I need to perform? Thank you. Thank you Shailesh. इससे मिलता जुलता एक प्रश्न और भी है. मान्यवर, राश्ट्र पिता महात्मा गांधी, दायानान सरस्वती तथा सर्दार वलभाई पतेल जैसे व्यक्तित्व से गौरवानवित, गुजराद के महराजा अग्रसेन विद्याले से गुनाक्षी शर्मा इस सातरा हूं. मैं एमदाबाद गुजराद के महराजा अग्रसेन विद्याले में पढ़ती हूं. माननिये मैं आपसे ये प्रश्न करना जाती हूं कि मैंने सिविक्स में नागरिक, अधिकारों एवं कर्तव्यों के बारे में पढ़ा है. इन दोनों में से सबसे ज़्यादा मह आक्षी एवं अको की नागरिक कर्तव्यों के विशे का जिग्यासा का समाधान करें. सबसे पहले तो यह सवाल मुझे अरुनाचल की बेटी ने पूछा है. और मैं स्वाभाविक बानता हूँ कि अरुनाचल की बेटी के मन से ऐसा ही सवाल निकलेगा. आपके मन में होगा ऐसा क्यों? आप मैंसे शायद कोई अरुनाचल गए होंगे एक नहीं मुझे मालूम नहीं. इस देश में अरुनाचल एक प्रदेश ऐसा है कि जो एक दुसरे को जब मिलते हैं तो जयहिन करके ग्रीट करता है. यह हिंदुस्तान में बहुत रैर है. आपको कोई भी विलेगा तो जयहिन करेगा. और उसका कारण 1962 के वार के बाद और उन्हें चल का जो मिजाज बना है. उसी प्रकार से उन्होंने अपनी भाषा के सिवाए देश के अंदर जीवन में जादा प्रतार के लिए अंग्रीजी में में उतनी मास्टरी, हिंदी में भी उतनी मास्टरी की है. आप वहाँ के बच्चों को मिलोगे तो आपको लगेगा और मैं आप सबसे अग्रह करूँगा कि कभी न कभी बैकेशन में दौरा करने का मन करें तो आप नौर्थ इस्ट जरूर जाएए. जाएंगे? नहीं पहले तो सिंगापूल जाएंगे. फिर दुबाई जाएंगे. उसके बाद मोका मिला तो जाएंगे. ऐसा करेंगे ता? हमारा देश सच मुझ में अधभूत है. अनुभव करने जैसा है. मैं आज इहां जब आया, तो अलग-अलग बच्चों के जो पेंटिंग थे, उसके साथ साथ एक बड़ा अच्छा सुखद अनुभव रहा कि बच्चे अपनी मात्रु भाषा के सिवाए किसी दूसरी भाषा में अपना परिचे करवा रहे थे. महराश्य की बच्ची उडिया भाषा में परिचे करवा रही थी. देहरादुन की बच्ची मल्यालम चल रहा है उसको ले करके इन सब बच्चों ने कोशिश की हैं और मैं आप सबसे भी आगरह करूंगा अपनी मात्रू भाषा फिर अंगरी जी भाषा उसके बाद हिंदी भाषा उसके सिवाए हमारे देश में इसतना सम्रिद्ध खजाना है कोई न कोई एक भाषा से परीचर क करना चाहिए कि अब भिषाया है कर्तव्या कर एक तो अधिकार और कर्तव्या कि साथ-साथ ज ciao आथ है बहीं से गड़बर हो जाती है यानि कि अधिकार भाव को एक मवस्ता है कर्तव भाव को दूसरी मवस्ता है जी नहीं हमारे कर्तव्य में ही सब के अधिकार समाहित है अगर मैं टीचर के नाते अपना कर्तव्य निभाता हूँ तो विद्यार्थी के अधिकार की रक्षा होती है कि नहीं होती है तो फिर अधिकार और कर्टव्य का खगड़ा नहीं रहता है माहत्मा गांदी बहुत आगरपूर वह कहते थे कि मुलभूत अधिकार नहीं होते है मुलभूत तो कर्तव्य होते है और अगर इमाम दारी से हम अपने कर्तव्यों का दिर्भाव करें तो फिर किसी को अपने अधिकार के लिए कभी भी कुछ मांगना नहीं पड़ेगा क्योंकि उसके अधिकार उसमें समरक्षित ही होगे दूसरा कभी कभी हम कुछ दाईत्व निभाते हैं जैसे परिवार में माता, पीता अपना दाईत्व समालते हैं बच्चा अपना दाईत्व समालता है अडोस-पडोस के लोग अपना दाईत्व समालते हैं लेकिन बात इहां तक सिमित नहीं होती है इतना बड़ा विशाल देश एक राष्टर के रूप में हमारे कुछ कर्तब्बे हैं अगर देश को आगे ले जाने के लिए कुछ करना है तो करना चाहिए अब जैसे 2022 आज़ादी के 75 साल हो रहे है अब आज़ादी के 75 साल हो रहे हैं और 2047 आज़ादी के 100 साल होंगे आपने कभी सोचा है कि 2047 में जब आज़ादी के 100 साल होंगे तब आप कहा होंगे आप किसी ने किसी वबस्ता में लीडर्शिप देते होंगे लीडर्शिप मतलब मेरा कवाला काम नहीं जीवन के हर खेत्र में लीडर्शिप होती है क्रिकेट का एक कैप्टन भी लीडर्शिप देता है कबड़ी का एक कैप्टन भी लीडर्शिप देता है कारखाने में दोसों मद्दूरों के साथ काम करने वाला भी लीडर्शिप देता है तो जीवन के हर खेत्र में जब देश आजादी की सताब्दी मनाएगा तो आज जो मेरे दफ्री बारवी की विद्यारती है बेव उस समय देश में लीडर्शिप की पोजिशन में होंगे अब आप सोचिए कि जब देश आजादी के सो साल मनाएगा आप लीडर होंगे उस समय लीडर्शिप के समय आपको बिलकुल तूटी फूटी फालतू दवस्ता मिल जाए और फीर आपको गहें लीडर्शिप करो तो अच्छा रहेगा गया तो मजबूत विवस्ता चाहिए कि नहीं मजबूत विवस्ता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए अब जो भी देश मजबूत बनेगा तो किसके काम आएगा भई आज जो 80-90 साल वाला है उसके काम आने वाला है क्या नहीं आएगा देश का अगर परियावरण की रक्षा होती है तो किसके काम आएगा देश के अंदर संसाधनों का सदूपयोग होता है तो देश के काम आएगा देश की एकोनोमी आगे बढ़ती है तो किसके काम आएगा इसका मतलब यह हुआ मानो 2022 आजादी के 75 साल है इस देश के लिए कई लोगों ने अपनी जान की बाजी लगा दी थी फांसी के तक्ष पर चड़ गए थे अंडवा निकोबार के जेलों में जिन्गियों गुजार दी थी किस लिए देश आजाद बने आजाद मतलब जन्दा बढ़ने अतना थोड़ा है हम आत्म निर्भर बने हमारा आत्म गवरों बढ़े हम आत्म सम्मान से जीए मैं इसके लिए कौन सा कर्तव में निभा सकू जो इस भाव को मजबूत करता है उन कर्तवियों का मुझे पालन करना चाहिए जैसे क्या मैं ताय कर सकता हूँ कि 2022 आजादी 35 सार होते है मैं अब मैं और मेरे परिवार में हम जो भी कुछ खरीदना होगा हम लोकल खरीदेंगे मेक इन इंडिया चीज ही लेंगे अगर बिल्कुल हमारे देश में उपलब्दीन नहीं है तो ठीक है बाहर से लाएंगे मुझे पताईए करता भी हुआ कर नहीं हुआ देश का भला होगा नहीं होगा देश की एकोनमिकों ताकत मिलेगी निकी मिलेगी लेकिन अगर हम रेडिमेट चीजे लाएंगे क्रेकर भी बार से लाकर करेंगे तो क्या होगा तो हमारे अपने अर्दे देखाऊगा कुछ लोग बहुती जाघरू होते हैं स्वच्छता की विशे में बहुती कॉंसेस होते हैं इसलिए सुबह जल् Giving उड़ जाते हैं पूरे घर की सफाय कर देते हैं सफाय करने के बात क्या करते हैं बहार निकल के देखने हैं पडोसी वाला सोया है कि जागता है और दीरे से वो कुड़ा कजरा महां छोड़ देते हैं अब उन्होंने अपना कर्तवे तो पुरा किया लेकिन सचमुझ में देशित के लिए कर्तवे किया क्या नहीं किया फिर वो सुबे जब उठेंगे तो देखें अच्छा याज जल्दी उठकर के डाल गए हैं वो उठा करके यहां डाल देंगे स्वच्छता होगी नहीं कुड़ा कच्रा इदर से उदर होता रहेगा क्यों एक राष्ट्रिय कर्तव्य के लिए मेरी जिम्मिवारी है उसको निभाने दाओ बहुत छोटी छोटी चीजे होती हैं मैं घर में अगर बिजली फाल तो मैं नहीं जलने देता हूं पानी को नहीं जाने देता हूं मैं बिना टिकट कभी ट्रेन में सफर करने वाले को स्विकार नहीं करता हूं बहुत सी चीजे हैं जो जीवन में एक-एक हिंदुस्तानी करे तो देश बहुत तेजी से बदल सकता है और इसलिए एक नागरी विवाद सही है कि इन दिनों सिलेबस ऐसे बदल गए हैं और उतने सिलेबस का बढ़ चड़ करके हो गया है कि शायद जो हम लोग जब पढ़ते थे तब नागरीक शास्त्र पढ़ाया जाता था शायद अब दिरे धीरे धीरे कम होता जा रहा है लेकिन हम सब का करताब है कि एक नागरीक के नाते अपने कर्तबियों को प्राश्विक्ता दे अपने विवी उप्योगी होगा समाज जीवन के लिए भी उप्योगी होगा और उसके लिए हमारे प्यास पहासाता और आपने देखा होगा नई पीडी एरपोर्ट पी देखो कि क्यो खड़ी है तो नई पीडी क्यों तोड़ती नहीं है और एकांज वेक्ति कर क्यों तोड़ता है तो सारे लोग गुशा करते है क्योंकि वो अपनी डिसिप्रिंग का करता भी निभाता है यही समाज जिवन में अगर स्वभाव बन जाता है तो देश का बहुत बला होगा था कि अ था कि यू प्राइम निस्टर सुल्फ पो यू डाइड़न